Hello friends, मैं हूँ आपके समनी गोरो मिगलानी इस वीडियो में हम study करने जा रहे हैं 12th class की business studies हमारा जो chapter continue चल रहा है वो है financial management, final decisions plus financial planning को लेकर पीछे वाली वीडियो के अंदर हमने फूरा detail में study किया है कि financial management होता क्या है अब हम next topic पे आ रहे हैं वो है हमारा financial decisions तो अगर हम किसी भी finance manager से बात करें किसी भी financial manager से अगर हम पूछें कि तुमको कौन से main asset decisions business में लेने पड़ते हैं finance को लेकर तो उसका जवाब होगा investment decision, financing decisions तीसरा है dividend decision मतलब विनियोग निरने, फिर वितिय निरने, फिर तीसरा है लभाश से समंदित निरने, किसी भी finance manager को ये तीन decisions बहुत important लेने होते हैं तो इस वीडियो में जो हम अब topic स्टार्ट करने जा रहे हैं वो financial decisions का हमारा first part है जो है investment decision अब हम सबसे पहला part start करने जा रहे हैं financial decisions का investment decisions investment का क्या मतलब है business में हम जहां पर भी investment करते हैं वो investment चाहे हमने long term assets में किया हो या short term assets में किया हो या मतलब या हमने fixed assets के पैसे लगाने के related बात कर रहे हैं या current assets से related बात कर रहे हैं मैं फिर से repeat कर रहा हूँ fixed assets plus current assets हमको दोनों जगा पैसा invest करना होता है और उसी से related decisions की हम बात कर रहे हैं investment decisions तो investment decisions definitely हमारे business में investment से related ही एक decisions है तो definitely हम investment decision को दो पार्ट में divide करने जा रहे हैं पहली बात long term investment decision second is short term investment decision long term investment decision को हम capital budgeting भी बोलते हैं क्या बोलते हैं capital budgeting और short term investment decisions को हम क्या बोलते हैं working capital decisions तो सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं कि long term investment decisions क्या होते हैं देखो किसी भी business को जब आप चलाते हो तो उस business को चलाने के लिए हमें ऐसी property चाहिए होती है जो आपकी लंबे समय के लिए काम आने वाली हो for example plant, machinery, furniture, building, land ये सारी long term assets होती है जिसको हम fixed assets भी बोलते है तो investment decision के अंदर सबसे पहले हमको decision लेना होता है capital budgeting को लेकर मतलब long term investment decision तो आपको ये देखना होगा कि आपको long term के लिए कितनी कितनी assets आईगे और उनके लिए पैसा कितना कितना लगेगा ये सारी बाते आपको investment decision में ही सोचना पड़ता है तो investment decision मतलब आपकी long term assets को लेकर लिया जाने वाला decision अब हम बात करते हैं short term investment decision short term investment बोले तो current assets current assets के अंदर क्या क्या आता है cash कितना रखना होगा bank में पैसा कितना रखना होगा debtors में कितना पैसा हमारा फशा रहेगा prepate expenses कितने होंगे stock में कितना पैसा लगा रहेगा ये होती हैं हमारी current assets तो current assets क्या कामाती है working capital के daily routine के अंदर हमको बहुत सारे लोगों को payment कर रहा होता है daily routine के लिए हमको कुछ पैसा maintain करके भी रखना होता है तो current assets को लेकर लिया जाने वाला decision उसको हम बोलेंगे short term investment decision इसको हम working capital management भी बोलते हैं क्या बोलते हैं working capital management long term investment decision के अंदर हमको property के उपर लगने वाली cost प्लस उसके उपर मिलने वाले profit का भी ध्यानकना होता है कितनी cost आएगी और वो हमको कितना कमा कर देने वाली है कितनी income हमको देने वाली है ये बाते हमको ध्यानकनी होगी यहाँ पर हमको liquidity short term के अंदर हमको liquidity और profitability का ध्यानकना होता है ठीक है fixed assets के अंदर जब भी हम पैसा लगाते हैं तो हमको ये ध्यानकना होता है कि उसके उपर cost कितनी आएगी पलस cost के उपर जो हमको return मिनने वाला है जो पैसा वापिस से recover होने वाला है वो कैसे कैसे होने वाला है ये दोनों बाते capital budgeting में ध्यानक नहीं है liquidity और profitability ये दोनों बाते हमको का पर ध्यानक नहीं है working capital management के टोपिक अंदर अब हमारा next topic आता है कि factors कौन-कौन से effect करते है investment decision को investment decisions को कौन-कौन से factor effect करते है देखो investment decision दो type के है long term और short term तो definitely हमने क्या किया long term investment decision को कौन-कौन से factor effect करते है short term investment decisions को कौन-कौन से factor effect करते है simple सा topic है Factor Effecting Investment Decision और Investment Decision हमारे पास दो टाइप के हैं Long Term and Short Term तो सबसे पहले हम डिसकस करने जा रहे हैं कि Long Term Investment Decisions को कौन-कौन से Factor Effect करते हैं पहली बात मतलब हमको कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना होता है Long Term Investment Decision को लेते हुए जो पहला topic है जिस बात का हमको ध्यान रखना है वो होता है Cash Flow of the Project हम जिस प्रोजेक्ट में पैसा लगाने जा रहे हैं For example आपने 50 लाख रुपे की एक मशीन खरीदनी है अब 50 लाख की मशीन खरीदो गए 50 लाख आपके बिजनस में से एक साथ निकलने वाला है पहली बात होगी मिरमत होगी इंस्टोलेशन होगी काफी सारे खर्चे ऐसे होते हैं जो प्रोपर्टी को खरीदने के बाद भी होते हैं तो खरीदने के टाइम पर तो खर्चा होने वाला है खरीदने के बाद भी खर्चा होने ही वाला है तो हमको क्या करना है पहली बात हमको यह ध्यान रखने वाली रखना है कि जो प्रोजेक्ट के उपर हम काम करने वाले हैं, जो प्रोजेक्ट आपका पैसा मांगता है, उस प्रोजेक्ट के उपर यह देखो कि कितना पैसा बाहर जाएगा, outflow, उस प्रोजेक्ट से related कितना पैसा आपका बाहर जाने वाला है पलस जिस project पे आपने पैसा लगाया है वो project की वज़े से क्या आपकी income होगी का नहीं होगी definitely होगी क्योंकि जब भी हम किसी project पे काम करते हैं तो definitely किसलिए करते हैं income के लिए तो जो project आपने लगाया है उससे income भी होने वाली है मतलब inflow तो project से related हमको inflow और outflow का पहले से ही comparison कर लेना चाहिए ठीक है तो कोई भी project जो आप लगाने जा रहे हो उससे related inflow और outflow दोनों को comparison हमको कर लेना चाहिए point number two rate of return पचास लाकी आपने machine खरीदनी है पचास लाकी आपने machine खरीदनी है यह आपका मालो पहला decision है मालो हमारे पास एक option और है वो option है हमारे पास 70 लाक का investment करने का अब 50 लाक के उपर हमको return मिले मालो 10% यह 50 लाक के उपर मालो हमको हर साल 50 जार का profit हो इसके उपर हमको profit हो मालो 20% कौन सा लगाना पसंद करोगे 70 लाक वाला क्योंकि 70 लाक रपे वाले project के उपर आपको कमाई कितने आने वाली है 20% इसके उपर कमाई कितने आने वाली है 10% पर दोनों के investment देखो अलग लग है इसकी investment कितनी है 50 लाक इसकी investment कितनी है 70 लाक तो कोई भी project लगाने से पहले पहले तो ये देख लो की दोनों के उपर पैसा कितना लग रहा है दूसरी बात सबसे important जो मैं बात कर रहा था rate of return की जो project आप लगाने जा रहे हो उसके उपर आपको return कितनी मिलने वाली है कमाई आपको वापस में कितनी मिलने वाली है तो जो भी project आप अपने business में लगाने जा रहे हो तो उसके उपर ये देख लो कि आपको return कितनी मिलने वाली है वो project आपको कितना percent कमा के देने वाला है तो ये बात हमको पहले से ही ध्यानक नहीं होती है investment करने से पहले ट॑पिक नबर three इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया involved investment को लेकर जो मारा क्राइटेरिया होता है उसके अंदर कौन कोई सी भाते आती हैं ये भी ध्यानक नहीं होगी investment को करने से पहले उसके अंदर कुछ खास बाते और भी होती हैं जो उनको ध्यान रखनी होगी पहली बात investment को करने के लिए आप कहीं से मालो पैसा उठाओगे उस पैसे की उपर क्या पे करना पड़ेगा interest income project से कितनी आएगी कितना पैसा inflow होगा, कितना outflow होगा money आपको कितनी चाहिए होगी, जिस project पे आप काम करने जा रहे हो उसके लिए आपको कितना पैसे की जरूरत होगी तो इन सारे decisions के base पर भी हम क्या कर सकते हैं long term investment का decision ले सकते हैं तो long term investment decisions को effect करने वाले definitely 3 factors अभी हमने study की हैं पहला उस project से कितना inflow होने वाला है कितना outflow होने वाला, कितना पैसा आएगा, कितना पैसा जाएगा दूसरी बात, कितने percent की कमाई हमको होने वाली है उस project से related, rate of return तीसरी बात, कुछ criteria और भी होते हैं for example, interest से लेकर for example, कितना पैसा उस project के लिए चाहिए है कितना पैसा inflow होगा, outflow होगा कितनी income हमको वहां से आने वाली है तो ये सारे criteria को देखने के बाद भी हमने क्या करना होता है ये decision लेना होता है तो ये हमारा topic complete हुआ long term investment decisions को कौन गों से factor effect करते हैं अब हम बात करने जा रहे हैं short term investment decisions को कौन-कोन से factor effect करते हैं मैं आपको फिर से बता रहा हूँ इस topic को हम working capital management का decision भी बोलते हैं क्या बोलते हैं? working capital management decisions ठीक है? तो working capital management decisions के अंदर क्या होता है? हमको working capital daily routine के लिए अंदर चाहिए होती है मैं आपको ये example देता हूँ आपके पास 50,000 है stock खरीदा stock आपके पास 2 महीने पढ़ा रहा वो stock आपने किसी को sale किया उसने भी आपको पैसा नहीं दिया वो आपका debtor बन गया debtors में पैसा कितने महीने फसा रहा मालो 2 महीने थोड़े time के बाद उस debtors ने आपको एक महीने का bill receivable दे दिया फिर आपका पैसा एक महीने के लिए किस में फसा रहा bill receivable में देखो ध्यान से 2 महीना पैसा stock में फसा रहा 2 महीना पैसा हमारा debtors में पसा रहा फिर वो पैसा convert हो गया बी आर में ultimately हमको cash तो चाहिए उस time period के लिए ये जो 5 महीने जो हम cash less हो गए है इस 5 महीने के अंदर जो हमारे पास पैसे की कमी आ जाएगी वो कहां से पूरी होगी तो इस 5 महीने की working को चलाने के लिए पैसा हमारे पास था पर वो पैसा कहां पे कनवट हो गया stock में फिर debtors में फिर bill receivable में ये 5 महीने हमारा पैसा बलोक रहा है इस 5 महीने की blockage को cover करने के लिए इस 5 महीने के अंदर काम चलाने के लिए हमको पैसे की requirement होती है उसी को हम बोलते है working capital तो working capital का management भी हमको सीखना होता है जो working capital का management होता है किसके अंदर आता है short term investment decision के अंदर क्योंकि short term investment होती है current assets को लेकर तो current assets के अंदर हमको ये ध्यान में रखना होता है कि हमारा stock में पैसा कितना फस जाता है debtors में पैसा कितना time फसा रहता है bill receivables में कितना पैसा average form में फसा रहता है तो उस time period के लिए हमको definitely business को operate करने के लिए पैसा चाहिए होता है क्योंकि daily routine के अंदर आपको कुछ लोगों को खर्चे pay करने होते है salary देनी है किसी को wages देनी है किसी को गाड़ी कराया देना है तो वो सारे खर्चे pay करने के लिए आपको पास आपके पास पैसा तो होना चाहिए तो उस पैसे की management हम कहां पे सिखते हैं short term investment decisions के under में सिखते हैं अब अगर आपके पास working capital का पैसा ज़्यादा पड़ा रहे अगर working capital का पैसा ज़्यादा पड़ा रहे तो business में हमारी liquidity ज़्यादा होगी पैसा ज़्यादा पड़ा होने से ठीक है liquidity है आपके पास आप तुरंत किसी को payment कर सकते हो कोई खड़े पैर पे आपसे पैसा मांगने आ गया आप उसको भी payment कर सकते हो पर आपके business की profitability कम हो जाएगी क्योंकि पैसा ज़्यादा पड़ा होने का मतलब होता है कि आप उस पैसे को अच्छे से use नहीं कर पारे मतलब उस पैसे के उपर जो profit आपको कमाना चाहिए था वो profit आपको नहीं हो पाएगा तो मतलब अगर working capital के अंदर लगा हुआ पैसा ज़्यादा है तो मतलब liquidity तो ज़्यादा है liquidity तो ज़्यादा है पर profitability कम है अगर इससे मैं अभी आपको opposite situation के और लेके जा रहा हूँ माल लो working capital का पैसा कम है working capital का पैसा कम है हमारे पास daily routine के खर्चे पे करने के लिए अगर पैसा कम रखा हुआ है तो क्या होगा तो मतलब हमारे पास business में liquidity नहीं है अगर आपके बस business में कोई खड़े पैर पे आगे आपके मेरे को salary दे wages दे के आप उसको pay कर पाओगे नहीं कर पाओगे तो working capital के लिए अगर पैसा कम रखा हुआ है daily routine के खर्चों को pay करने के लिए पैसा कम रखा हुआ है daily routine के expenses को face करने के लिए अगर आपके पैसा कम रखा हुआ है तो इसका मलब है कि हमारे business में liquidity कम है liquidity कम है तो क्या होगा हमको daily routine के खर्चे पे करने के अंदर लोगों को salary देने के अंदर employees को wages पे करने के अंदर बहुत दिक्कत आने वाली है तो short term investment decision लेने से पहले हमको working capital के जो आप decision लेते हो उसमें पहले आपको ये देख लेना है liquidity और profitability working capital management इस तरह से होनी चाहिए कि हमारी liquidity भी proper बनी रहे और profitability भी पूरी बनी रहे दोनों का सामन जस्य है दोनों का coordination इतना proper अच्छे से तरीके से होना चाहिए कि हमारे पास पैसा ना तो ज़्यादा पड़ा रहे ना कम पड़ा रहे पैसा इतनी मात्रा में होना चाहिए कि आपका काम भी चलता रहे और आपके daily routine के खर्चे भी आप पे करते रहो तो ये था हमारा simple सा topic मैं फिर से एक बड़ी पूरा recap कर रहा हूँ क्या investment decision, long term investment decision and short term investment decision फिर हमने पड़े इसको कौन से factory fact करते हैं तीन factors फिर इसको कौन से factory fact करते हैं profitability and the liquidity ठीक है तो हमारा जो chapter continue चल रहा है वो chapter का पूरा का नाम ही यही है financial management plus financial decisions plus financial planning हमने जो topic start किया financial decision का जो हमारा topic start हुआ है वो हमने start किया है investment decision तो आज हमने discuss किया investment decision का तो next video के अंदर हम next topic पे आएंगे वो है मारा financing decision वितिय है, निरन है तो यहाँ तक का video दिखने के लिए आपका धनेवाद मिलते हैं जल्दी से next video में